Hello friends, in this video we will discuss the human excretory system. Human excretory system को हम डिस्कशन करेंगे। मतलब ये पार्ट टू वीडियो है इन दिस चैप्टर का। तो हमारा जो एक्सक्रीटरी सिस्टम में क्या क्या आता है ह्यूमन का, तो चलिए देखते हैं। In human excretory system consist of a pair of kidney, मतलब दो किडनी होता है, दो किडनी होता है। वन पेयर ऑफ यूरेटर, मतलब ये जो दोनों पाइपलाइन है, दोनों यूरेटर है, दोनों यूरेटर है। Then and a urethra, a single, मतलब ये यूरेथ्रा है। Okay, then a urinary bladder, ये ब्लैडर है, this is the urinary bladder, ठीक है, यूरेथ्रा ये है। तो दो किडनी, दो ureter and one bladder and one urethra. Clear? Okay. तो kidney are the reddish brown bean shape structure, देखिए बीन शेप का स्ट्रक्चर है एंड रेडिश ब्राउन कलर का होता है। Situated in between the level of last thoracic, मतलब हमारा जो वर्टिब्रा होता है थोरासिक होता है, ट्वेल्व नंबर ऑफ थोरासिक होता है। ये जहाँ पर जो लेवल है, जहाँ टी ट्वेल्व आता है, टी ट्वेल्व मतलब थोरासिक ट्वेल्व जहाँ वर्टिब्रा का जो लेवल आता है वहाँ से लेकर उसके बाद L one, L two, L three तक वो एक्सटेंड किया है, एल थ्री तक एक्सटेंड किया है। क्लियर? एल थ्री तक किया है। क्लियर? तो फिर क्या, dorsal inner wall of the abdominal cavity, abdominal cavity में प्रेजेंट है और डर्सल साइड में इनर वॉल को साइड में प्रेजेंट है। तो each kidney of adult human measure कितना उसका मतलब लेंथ होता है टेन से ट्वेल्व सेंटीमीटर सेंटीमीटर एंड उसका वाइट होता है फाइव से सेवन एंड थिकनेस होता है कितना टू से थ्री सेंटीमीटर। क्लियर? क्लियर? तो वेट कितना होता है? वेट होता है वन ट्वेंटी से लेकर वन सेवेंटी ग्राम तक वेट भी होता है। क्लियर? तो क्या देखे हमारा जो यूरिनरी जो सिस्टम है, हमारा जो एक्सक्रीटरी, हमारा सिस्टम में क्या क्या है आया है, एक्सक्रीटरी सिस्टम में क्या है, क्या क्या आया है, मतलब क्या, दो किडनी, दो किडनी मतलब पेयर ऑफ ए पेयर, ठीक है। फिर क्या है, वन पेयर, पेयर लिख दो एक साथ में, यूरेटर, One bladder, a bladder, a bladder and और क्या है, यूरेथ्रा। क्लियर, ये हो गया। देन और क्या क्या है इसका, ये कहाँ प्रेजेंट है, ये प्रेजेंट है टी ट्वेल्व से लेकर टी एल थ्री तक, सॉरी ये एल, एल, एल थ्री तक प्रेजेंट है। ये हो गया। और क्या है, और क्या है, इसका लेंथ कितना है, ट्वेल्व से लेकर टेन से लेकर ट्वेल्व सेंटीमीटर, और उसका, हम्म, ब्रेथ कितना है, फाइव से लेकर सेवन, और थिकनेस होता है टू से लेकर इतना centimetre. Clear, length, breadth and width हो गया, हो गया। और ब्रेथ और वाइड ये है थिकनेस, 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 और इसको वाइड बोलिए, कितना इसका वाइड लिखिए, ठीक है। अरे ये तो लेंथ है, क्लियर है। और reddish brown colour, reddish brown colour, clear, इतना हो गया। तो उसके बाद और क्या है, ये जहाँ किडनी, किडनी जहाँ पर ये किडनी हो गया, ये एक किडनी है, सपोज ये एक किडनी है। किडनी जहाँ पर एक नॉच होता है, मतलब जहाँ पर ये क्या यूरेटर, जहाँ पर ब्लड वेसिल और यूरेटर ये सब जिस नोच में, जो नोच में जाता है, इसको हम क्या बोलते हैं, हाइलम बोलते हैं, हाइलम बोलते हैं, हाइलम। क्लियर, ठीक है। तो एंटर करता है क्या है, blood vessel and ureter and nerve, ये तीनों एंटर करता है इसमें। तो और क्या है, इसको हम क्या बोलेंगे, ये जो नॉच को हाइलम बोलेंगे, और ये जो यहाँ जो वाइड मतलब जो फनल शेप हो गया, इसको हम रीनल पेल्विस बोलेंगे, रीनल पेल्विस बोलेंगे। क्लियर। ये क्या हुआ है, यहाँ आके ये थोड़ा प्रोजेक्शन हो गया, मतलब ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे प्रोजेक्शन हो गया, हो गया, ब्रांचेस जैसे हो गया, प्रोजेक्शन हो गया। वो प्रोजेक्शन को क्या बोलेंगे, ये प्रोजेक्शन को बोलेंगे कैलेक्सिस। ठीक है, ये भी हो गया, ये भी हो गया। तो outer layer of the kidney is tough, एक कैप्सूल होता है, ये कैप्सूल, ये कैप्सूल, ठीक है। इसका दो जोन होता है। अगर इसका दो जोन, इसको हम मार्क नहीं करेंगे फिर भी लगता है दो जोन, जैसे एक जोन यहाँ आउटर में और थोड़ा मीडियली मतलब अंदर का तरफ एक ही। जो आउटर जोन है उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम क्या बोलेंगे, कार्टेक्स बोलेंगे। क्या बोलेंगे, कार्टेक्स। और इनर जो है, इनर जो है इसको हम मेडुला बोलेंगे। क्या बोलेंगे, मेडुला। ये मेडुला हो गया, क्या ये जो है, ठीक है, इनर है। आउटर जो है ये कार्टेक्स हो गया। क्लियर। तो medulla is divided in few conic, conical masses medullary pyramidal projection. देखिए यहाँ मेडुला क्या हुआ है, थोड़ा ऐसे करके जाके ऐसे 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 करके मेडुलरी पिरामिड बन गया है। क्लियर। तो उसको हम बोलेंगे हर जगह पे ऐसे करके ऐसे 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 करके पिरामिड बन गया, तो इसको हम बोलेंगे medullary, medullary pyramids. Clear, clear. ये पिरामिड्स हो गया, ठीक है, हो गया। The projecting into the calyces single में कैलेक्स बोलेंगे, और the cortex extend in between. देखिए ये जो कॉर्टेक्स है ना, ये जो व्हाइट पोर्शन जो दिखाई देता है, ये कॉर्टेक्स जो है, देखिए यहाँ देखिए कॉर्टेक्स जो थोड़ा हेजी कलर का दिखाई देता है, वो अंदर में मेडुलरी पिरामिड का अंदर में, मेडुलरी पिरामिड का अंदर में घुसा हुआ है। तो उसको, उसको हम क्या बोलेंगे, देखिए ये पिरामिड हो गया, पिरामिड के अंदर में ये एक कलर का घुसा हुआ है, तो जो घुसा हुआ है उसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम क्या बोलेंगे, एक देखिए एक मेडुला हो गया, तो ये मेडुला हो गया, ठीक है। तो मेडुला का ये जो बीच में है इसको हम क्या बोलेंगे, जो कटक्स घुस के है उसको क्या बोलेंगे, रीनाल कॉलम, और, और कलम्स ऑफ बर्टिनी, ठीक है, ये हो गया। मतलब इसका अंदर में जो घुसा हुआ है इसको हम बोलेंगे रिनाल्स कलम बोलेंगे और कलम्स ऑफ बर्टिनी बोलेंगे। क्लियर? देख लीजिए, the cortex extend in between the it in between the pyramid, medullary pyramid, in between the एक पिरामिड है, एक पिरामिड है, इसका बीच में जो घुस गया है, ये जो एक्सटेंड हुआ है, इसको हम बोलेंगे क्या? इसको हम बोलेंगे कलम ऑफ बर्टिनी। ठीक है, फिर देखते हैं each kidney has nearly 1 million complex tubular structure. मतलब 1 मिलियन, मतलब एक किडनी को अगर देखेंगे तो 1 मिलियन जैसा कॉम्प्लेक्स ट्यूबुलर ट्यूब स्ट्रक्चर है, उसको क्या बोलेंगे? नेफ्रॉन बोलेंगे। क्या बोलेंगे? नेफ्रॉन। तो which is a functional unit, nephron को क्या बोलेंगे? नेफ्रॉन को नेफ्रॉन हो गया और वो भी क्या नेफ्रॉन है, क्या structural and functional unit, functional unit हो गया। ठीक है, नेफ्रॉन को हम बोलेंगे। ठीक है, तो ये हो गया। तो अगर एक नेफ्रॉन को, अगर एक नेफ्रॉन को हम देखेंगे क्या है, उसमें दो पार्ट होता है, एक होता है तो ग्लोमेरुलस, ग्लोमेरुलस, ठीक है, एक होता है ग्लोमेरुलस और एक क्या होता है, और एक क्या होता है, देखिए एक होता है ग्लोमेरुलस, एक होता है रिनल ट्यूबुल्स। ठीक है, एक ग्लोमेरुलस, एक होता है रिनल ट्यूबुल्स। क्या है, glomerulus is a tough capillaries form by the afferent arteriole. तो यहाँ थोड़ा देख लेते हैं हम ड्रा करके, क्या देखिए यहाँ एक, ये एक ही नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर है। तो देखिए हम ये हो गया, इसका अंदर में एक आर्टरी आता है, ये आर्टरी यहाँ ब्रेक हो जाता है, कैपिलरीज बना देता है। ठीक है, ये आर्टरी आके फिर यहाँ से एग्जिस्ट कर जाता है। ठीक है, यहाँ एक कैपिलरीज बना देता है। तो क्या बोला है देखिए, तो ग्लोमेरुलस जो है एक कैपिलरीज, तो ये हो गया हमारा ग्लोमेरुलस, ये हो गया हमारा क्या ग्लोमेरुलस हो गया, ये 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 हो गया ग्लोमेरुलस, ये जो हो गया ग्लोमेरुलस, ठीक है, ग्लोमेरुलस ये हो गया। तो रीनल ट्यूब्यूल कौन हो गया? ये नहीं, ये हो गया रीनल ट्यूब्यूल, दिस पोर्शन, ये रीनल ट्यूब्यूल हो गया। क्लियर? क्लियर? तो इसका दो ब्रांच होता है। ये जो ग्लोमेरुलस, इसका एक है, ये जो रीनल आर्टरी हमारा आता है, ये क्या है? The glomerulus is capillary form by the afferent arteriole fine branch of renal artery. ये है रीनल आर्टरी, रीनल आर्टरी का ये रीनल आर्टरी, ठीक है, सॉरी, ये रीनल आर्टरी है। तो रीनल आर्टरी यहाँ ये जो ब्रांच करता है ये है क्या? ऑफरेंट, ऑफरेंट आर्ट्रियोल हो जाता है, जो ये ट्यूब का अंदर में घुस के नेटवर्क बनाता है। This is the afferent. And जो एग्जिट कर गया, जो बाहर आ गया, उसको हम क्या बोलते हैं? इफरेंट। इसको हम क्या बोलेंगे? इफरेंट, इफरेंट आर्ट्रियोल्स बोलेंगे, इफरेंट आर्ट्रियोल्स बोलेंगे। क्लियर? इफरेंट आर्ट्रियोल्स बोलेंगे। क्लियर? ये हो गया। तो फिर इतना तक क्लियर। देखिए यहाँ इफरेंट आर्ट्रियो हो गया, आर्ट्रियोल्स हो गया एंड एफरेंट। एफरेंट जो आया है यहाँ नेटवर्क बना दिया, उसको हम नेटवर्क को ग्लोमेरुलस बोलते हैं। फिर ये बाहर चला गया, जो एग्जिट किया उसको इफरेंट आर्ट्रियोल्स बोलेंगे। इतना तक क्लियर है, वेरी सिंपल क्लियर है। तो renal tubules begin with a double wall cup like structure called the Bowman capsule. Renal tubule यहाँ से शुरू हो गया। ये एक, ये कप लाइक स्ट्रक्चर जो करता है, कप लाइक स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं? इसको हम क्या बोलेंगे? इसको, इसको बोमेन, बोमेन्स क्या कैप्सूल बोलेंगे। क्या बोलेंगे? बोमेन्स कैप्सूल। ठीक है, किसको? ये जो कप शेप है, which is enclose the glomerulus and along with the Bowman's capsule is called the Malpighian body. अगर हम इसको पूरा इससे लेकर पूरा इतना तक, मतलब ग्लोमेरुलस को मिला के अगर बोलेंगे, फिर क्या बोलेंगे इसको? इसको क्या बोलेंगे? तो इसको बोलेंगे माल्फी, माल्फिगियन बॉडी और रिनल, रिनल कॉर्पस्कल, ठीक है, ये माल्फिगियन बॉडी इसको बोलेंगे, ठीक है, हो गया। ये किसको बोलेंगे? ये टोटल को, टोटल ये पूरा, अगर ग्लोमेरुलस एंड बोमन कैप्सूल दोनों को मिला के हम माल्फिगियन बॉडी बोलेंगे। क्लियर? क्लियर। तो फिर क्या देखते हैं, the tube continue further form a highly coil network PCT बनाता है। ये जो क-, ये जो ट्यूब है फिर यहाँ कॉइल बना देता है, थोड़ा ज्यादा कॉइल बना देता है। इसको हम क्या बोलेंगे, जो कॉइल हो गया पीसीटी, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल्स, ठीक है, proximal, proximal convoluted tubule, clear, PCT और कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल और, ठीक है, और मतलब इसका फुल फॉर्म है, ठीक है। Then पीसीटी हो गया। फिर देखते हैं तो a hair pin shape Henle's loop is next part of the tubule. Tubule का नेक्स्ट पार्ट क्या है, एक हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है, ठीक है, एक हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है। तो next part of the tubule which is, उसका दो पार्ट होता है, एक डिसेंडिंग एक असेंडिंग होता है। ये डिसेंडिंग पार्ट है, ये कौन सी पार्ट है, descending part, descending, descending part, descending part हो गया। ये पार्ट हो गया असेंडिंग जो ऊपर जाता है, डिसेंडिंग का मतलब जो नीचे आया है, तो असेंडिंग हो गया ये असेंडिंग, असेंडिंग पार्ट है, देखिए असेंडिंग, ये डिसेंडिंग, और इसको क्या बोलेंगे, लूप ऑफ हेनल्स लूप बोलेंगे। क्लियर है? Clear. The ascending limb continue and another highly coiled tubular structure. एक तो यहाँ का कॉइल स्ट्रक्चर बन गया था, then after ये पिन शेप हो गया है, पिन लाइक स्ट्रक्चर बन गया, हेनल्स लूप और लूप ऑफ हेनल बोलते हैं। इसके बाद अगेन ये क्या कॉइल लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है, तो दैट इज कॉल्ड द, क्या बोलते हैं इसको, डीसीटी, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल बोलते हैं। तो डीसीटी ये हो गया डीसीटी, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल। Then ये कहाँ जाता है, ये जाके, ये जाके क्या एक कलेक्टिंग डक्ट जो होता है, इसमें कलेक्टिंग डक्ट को जाके मीट करता है। क्लियर? तो डीसीटी फिर आके ये जो हो गया, ये देखिए कलेक्टिंग डक्ट का साथ में straight tube DCT main many DCT of many nephron, बहुत ऐसे नेफ्रॉन, बहुत नेफ्रॉन ऐसे ऐसे आके तो मेडुला रीजन से, कॉर्टेक्स रीजन से आके ये कहाँ कलेक्ट, कलेक्टिंग डक्ट का साथ में मिला हुआ है, यहाँ एक, यहाँ एक, ऐसे करके बहुत सारे आके जॉइंट हो जाता है। तो this is the collecting duct. Clear? तो which converge and open into the renal pelvis through medullary. ये कलेक्टिंग डक्ट फिर क्या होता है, यहाँ से कलेक्टिंग डक्ट का ये रीनल पेल्विस का तरफ, मतलब ये सोच लीजिए ये इसके बाद ये रीनल पेल्विस मतलब यहाँ, ठीक है। अभी ये रीनल पेल्विस मतलब स्ट्रक्चर का मतलब अंदर में ये सब डक्ट आएगा। ऐसे बना दिए, मान लीजिए ऐसे ऐसे करके डक्ट सब आके मिलता है। इसको छोड़ दीजिए, नहीं तो ऐसे करके जितना डक्ट होगा ऐसे पेल्विस में आके मिलते हैं, ठीक है। फिर ये, ये पैराग्राफ में क्या दिया है, ये पैरा ये हो गया स्ट्रक्चर पीसीटी, डीसीटी और क्या कलेक्टिंग डक्ट क्या है और किसको माल्पीगियन बॉडी बोलते हैं, बोमन कैप्सूल क्या है, ग्लोमेरुलस क्या है, ऑलरेडी डिस्कशन किए हैं। देन देखते हैं according to the PCT, DCT and जो नेफ्रॉन सिचुएशन होता है अकॉर्डिंग टू दैट कैसे, देखिए जो Malpighian body PCT and DCT of the nephron is situated in the cortical region of the kidney whereas loop of Henle deep into the medulla. वो बोलते हैं, देखिए एक स्ट्रक्चर देखिए, ये सोचिए ये ग्लोमेरुलस हो गया और जो यहाँ ट्यूब जो होता है ये सब यहाँ होके ऐसे होके यहाँ जो पिन लाइक स्ट्रक्चर जो होता है ये थोड़ा अंदर में मेडुला में घुसा होता है, ये थोड़ा मेडुला में घुसा होता है, only loop of Henle, loop of Henle घुसा होता है। तो वो बोलता है into the medulla. The majority, majority of nephron the loop of Henle is too short and extend only in the little into the medulla. काफी सारी ग्लोमेरुलस का मतलब जो हमारा माल्पीगियन बॉडी जो पूरा टोटल स्ट्रक्चर जो है उसका माल्पीगियन बॉडी, पीसीटी, डीसीटी ये सब कॉर्टेक्स रीजन में रहता है, ओनली थोड़ा सा आता है क्या ट्यूब जो आता है हमारा लूप ऑफ हेनली थोड़ा सा मेडुला में घुसता है। तो ज्यादातर केस में क्या होता है क्या little into the medulla, medulla को थोड़ा सा एक्सटेंड हुआ, तो जो थोड़ा सा एक्सटेंड हुआ है उसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे क्या, जो little, little extend into medulla. जो मेडुला को थोड़ा सा एक्सटेंड हुआ है उसको क्या बोलेंगे? कर्टिकल नेफ्रॉन बोलेंगे, कर्टिकल नेफ्रॉन बोलेंगे। क्लियर? कर्टिकल नेफ्रॉन बोलेंगे। अगर ज्यादा घुसा होगा, सपोज यहाँ एक नेफ्रॉन है, यहाँ का नेफ्रॉन है, इसका जो ट्यूब है ना ज्यादा मेडुला में घुसा हुआ है, ठीक है, ये ज्यादा मेडुला में घुसा हुआ है, ये ज्यादा पोर्शन मेडुला में घुसा हुआ है, तो उसको क्या बोलेंगे? जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन। उसको क्या बोलेंगे? ये केस को क्या बोलेंगे? तो जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन, ठीक है, जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन। क्लियर? जो डीपली मेडुला का, ये deeply deep into medulla. Clear? तो ये दोनों तरह का नेफ्रॉन होता है, एग्जाम में बहुत बार आता है, इसको स्टार मार्क भी हम किए हैं, दो two types of nephron. Clear? Then और क्या बात इधर है, efferent arteriole emerging from the glomerulus form a fine capillaries. क्या करता है, जब यहाँ ये जो आता है, ये आके क्या करता है, देखिए देखिए यहाँ ये जो ये पाइपलाइन यहाँ आके ऐसे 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 ऐसे, मतलब यहाँ आके ये आके ये ऐसे आके, मतलब इसका एक, एक इसका साथ में एक क्या पैरेलली इसका साथ में चलता है, पैरेलली इसका साथ में चलता है, ठीक है, इसका साथ में एक नेटवर्क बनाता है। क्लियर? तो इसको हम देखिए यहाँ ये जो रेड कलर का एक कैपिलरी जो इफरेंट आर्टेरियल से आके इसका मतलब लूप ऑफ हेनल के साथ में एक पैरेलल नेटवर्क बनाता है, उसको वासा रेक्टा बोलते हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्या, वासा रेक्टा हो गया, हो गया। वो और एक बात बोलता है, वासा रेक्टा जो है absent in highly in cortical nephron. Vasa recta cortical nephron में, ये कर्टिकल नेफ्रॉन में वासा रेक्टा ज्यादा प्रेजेंट नहीं है, क्योंकि ये ज्यादा अंदर में घुसा नहीं है, तो यहाँ ज्यादा वासा रेक्टा में, कर्टिकल नेफ्रॉन में वासा रेक्टा एब्सेंट और हाईली रिड्यूस होता है। तो ये था, इतना तक जो था ये था हमारा टोटली स्ट्रक्चर ऑफ किडनी, मतलब कैसे इसका स्ट्रक्चर, किडनी कैसा है, कौन मल्फिगियन बॉडी क्या है और ग्लोमेरुलस क्या है, efferent artery, afferent artery, then PCT क्या है, डीसीटी क्या है, लूप ऑफ हेनल क्या है, डिसेंडिंग लिम्ब क्या है, असेंडिंग लिम्ब क्या है, कलेक्टिंग ट्यूबुल्स क्या है, और क्या नेफ्रॉन दो तरह का है, cortical nephron and जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन, ये हो गया। और यहाँ पे किडनी का मतलब कौन से लेवल में है, टी ट्वेल्व से लेकर एल थ्री तक है। और हमारा सिस्टम में क्या दो किडनी है, one pair of ureter, a bladder and urethra. Then इसका length, width and thickness already हम डिस्कशन कर लिए। तो I hope आप लोग का समझ में आया होगा। तो इन this video आज आ, मतलब ये वीडियो में इतना है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you, thank you, take care.